और इस वक्त मेरे साथ न्यूज़ रूम से लगातार अमन चोपड़ा बने हुए और अमन चोपड़ा के साथ वरिष्ठ पत्रकार Kanchan Gupta हैं नई जानकारी के साथ। अमन।
बिल्कुल अभिसार, आपने जिस बात का जिक्र किया कि एक मई को कृष्णा घाटी में जो कुछ हुआ था, हमारे जवानों के साथ, भारतीय जवानों के सिर काटे गए थे, क्षत विक्षत किया गया था और उसका जवाब लिया गया 9 मई को आठ दिन बाद। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार Kanchan Gupta हैं। कंचन जी, मैसेज क्या है जो ये Video जारी किया गया है इस बार कार्रवाई के बाद, इसका मैसेज क्या है?
इसके तीन मैसेजेस हैं। एक जो है वो पाकिस्तान के लिए है कि हम एलओसी के इस साइड से, अपने साइड से भी डिफेंसिव एक्शन ले सकते हैं, ये ऑफेंसिव एक्शन नहीं है, ये डिफेंसिव है। दूसरी बात है कि एक जो ग्लोबल अवेयरनेस क्रिएट करना, कि पूरे दुनिया को बताना कि भारत एक, एक ऐसी परिस्थिति में है जहां पर ऐसा डिफेंसिव एक्शन लेना पड़ रहा है कि अपने साइड से वो फायरिंग कर रही है और पाकिस्तान की जो ऑफेंसिव पोजीशंस हैं उसको डिस्ट्रॉय करने की कोशिश कर रही है। तीसरी मैसेज जो है वो आर्मी के लिए, हमारे भारतीय सेना के लिए है कि इन दिनों में जो भी चर्चा हुई कि वो जीप के सामने किसी को बांधना चाहिए था, नहीं बांधना चाहिए था, इसके बावजूद जो है भारतीय सेना का morale बूस्ट करने के लिए कि आप लोग अपना कार्रवाई करें, भारत सरकार आपके साथ है, जो उचित कदम है वो भारतीय सेना उठाए, एलओसी पर भी उठाए और बॉर्डर पर भी, क्योंकि पूरी एलओसी नहीं है, कुछ हिस्सा बॉर्डर भी है, बॉर्डर में भी वैसे ही कार्रवाई की जाए।
आपने जिस बात का जिक्र किया, पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट का सपोर्ट जो मिल रहा है, जो मेजर गोगोई को भी सम्मानित किया गया और आज ये सर्जिकल स्ट्राइक पार्ट टू जिसको कुछ एक्सपर्ट्स कह रहे हैं, हालांकि आप इससे बात इत्तेफाक नहीं रखेंगे, लेकिन क्या पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट का जो सपोर्ट है इससे जवानों का morale और बूस्ट होगा?
जी हाँ, होना चाहिए। और मैं ये भी कह दूं कि ये कोई सर्जिकल स्ट्राइक नहीं है, ये एक सर्जिकल स्ट्राइक जो है वो ऑफेंसिव एक्शन होता है। आप अपनी एलओसी को क्रॉस करके या बॉर्डर को क्रॉस करके या तो ऑक्यूपाइड पाकिस्तान, ऑक्यूपाइड कश्मीर के टेरिटरी में जाएं या पाकिस्तानी टेरिटरी अगर बॉर्डर हो तो उसके अंदर जाएं और वहां पर जाकर ऑपरेशंस कैरी आउट करें। ये ऐसा कोई ऑपरेशन नहीं है, ये अपने साइड से है और ये पूरा पूरा डिफेंसिव एक्शन है। और दूसरी बात है कि जो, जो सवाल आपने किया कि पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट क्या सेना के साथ है, हाँ, इसका मैसेज यही है कि पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट जो है वो भारतीय सेना के साथ है और भारतीय सेना का मनोबल जो है उसको बनाए रखने के लिए कि आप लोग अपना काम कीजिए और उसका जो इम्प्लीकेशंस जो हैं, उसका जो पॉलिटिकल फॉल आउट है वो पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट संभालेगी।
और इसका जिक्र शायद पहले भी अभी बातचीत भी की थी राजकिशोर ने गृह मंत्री राजनाथ सिंह से, उनकी तरफ से भी कहा गया था जब जवाब बताकर नहीं दिया जाता, जब कार्रवाई होगी तो देश को पता लग जाएगा।
जी, होना भी वैसा ही चाहिए। अगर कोई भी सिक्योरिटी ऑपरेशन हो वो अपने हिसाब से हो, अपने समय पर हो, अपने लोकेशन पर हो, और होने के बाद वो उसका जो, जो भी ऑपरेशन हुआ है उसका फिर उसके बाद जितना खुलासा होना चाहिए उतना ही होना चाहिए।
और एक और चीज इस बारे में बातचीत बार बार की जा रही है कि ये सीज फायर वायलेशन भी नहीं है, ये संघर्ष विराम का उल्लंघन भी नहीं है, ये काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन है एक तरीके से।
जी हाँ, सीज फायर जो होता है वो ऑफेंसिव एक्शन है, क्योंकि अगर वहां पर एक एग्रीमेंट है कि एलओसी में एलओ जो एलओसी है उसके दोनों साइड से कोई भी सेना, पाकिस्तानी सेना या भारतीय सेना कोई अपने अनप्रोवोक्ड फायरिंग नहीं करेगी। अगर करती है तो वो सीज फायर वायलेशन होता है और सीज फायर वायलेशन को एक ऑफेंसिव एक्शन है। लेकिन ये जो है ये वहां से लगातार फायरिंग हो रही थी पाकिस्तानी साइड से। ये जो 10-12 बंकर आप देख रहे हैं टीवी स्क्रीन में, यहाँ से फायरिंग हो रही थी और उस फायरिंग के कवर कवर को यूज करके जो इन्फिल्ट्रेटर्स हैं, पाकिस्तानी आतंकवादी हैं, वो घाटी में घुसने की कोशिश कर रहे थे एलओसी को पार करते हुए। तो इस उसके खिलाफ अगर आप एक्शन लेते हैं वो डिफेंसिव एक्शन है, वो कोई सीज फायर का वायलेशन डिफेंसिव है।
ये ऑफेंसिव नहीं है, डिफेंसिव है। अच्छा, इसके अलावा एक और चीज, ये जो टारगेट किया गया है ये, ये सीज फायर का उल्लंघन नहीं है, ये आपने बताया, लेकिन संदेश क्या है पाकिस्तान के लिए, क्या संदेश है इसमें?
पाकिस्तान के लिए जो संदेश है कि आप आप अपनी पूरी कोशिश करें, जितना भी आप करना चाहते हैं, फिर हम लोग भी अपने अप, उसका जवाब जो है, सही जवाब जो है वो देंगे, जरूर देंगे। और ये एक जो हवा फैला हुआ है कि पाकिस्तान कुछ भी कर लेगा, क्योंकि पूरे दुनिया को एक डर है कि न्यूक्लियर पावर है, भारत भी न्यूक्लियर पावर है, तो फिर क्या होगा। वो धीरे धीरे देखिए जो जो अब तक की जो जितनी भी आर्मी एक्शंस हैं वो इस जो एक एक false notion of nuclear ambiguity उसको हटा रही है।
अच्छा, एक, एक और सवाल जो अभी मैं आपसे पूछ रहा था, ये Video जो जारी किया गया है ये पहली बार है ऐसा कोई Video जारी किया गया हो कार्रवाई के बाद? क्या ये पहली बार है?
मुझे ये याद नहीं है कि इसके पहले
आपको याद नहीं है ऐसा कभी Video जारी हुआ हो?
मुझे नहीं, मुझे तो याद नहीं है।
कार्रवाई तो ऐसी हुई होगी पहले भी।
कार्रवाई तो होते रहती है और सर्जिकल स्ट्राइक में भी कार्रवाई हुई थी। सर्जिकल स्ट्राइक्स के Video को जारी ना करने का एक प्रमुख कारण था, जिन जिन लोगों ने उस Video को देखा है कि वो Video आप पब्लिक डोमेन में नहीं डाल सकते। उसमें जो जिस किस्म की डैमेज हुई थी, जिस किस्म की ह्यूमन डैमेज हुई थी, उसको आप पब्लिक डोमेन में डाल नहीं सकते।
बिल्कुल, अभिसार Kanchan Gupta का भी यही कहना है कि शायद संभवतः ये पहली बार है जब इस तरह का Video जारी किया गया हो, शायद पहली बार है ऐसा।
बिल्कुल, और इसके जरिए कहीं ना कहीं यह साबित करना कि भारतीय सेना के जवानों का मनोबल बना रहे, क्योंकि उनमें भी जबरदस्त आक्रोश था। दिन जो जवानों को शहीद किया गया उनके परिवारों में जबरदस्त आक्रोश था।
ये है ABP NEWS, आपको रखे आगे।